सब्सक्राइब करता हूँ कि आप हर दीन एक खंटा बहुत अच्छी एक्साइज कर रहे हो और अपने लंग को अपने हाड को मजबूत कर रहे हो और अपनी इम्मुनिटी को पड़ा रहे हो तो चले सुरात करते हैं आज की टॉपिक से दोस्तों हम हर तहसिल में एक फैक्टरी लगाना चाहते हैं फैक्टरी वो कैसे काम करें इसका बहुत सिंपल एक्जामपल मैं आपको दे सकता हूँ आज पूरे इस परियावरन में इस प्रकृति में जितने भी जीव है वो क्या कर दूस्ता हमार जो फ्यक्तिर हों सब्सक्राइब थया है और जो खा नीपर नीपरग्रास और डिधारों की अगर दो रादक दिया तो दो यह चान्य चेंदा इंदल के स्वरोड़ और मेशैंतरी फट्य लगस्विलनाइब इंसेतष हैं नहीं को सबस्क्रड़ करक। होते हैं एक हमारे इंसेयल फैमिली के सभी उद्धियोगों सभी मेंबर्स को सिर्फ दो गैस को याद रखना है क्योंकि बाकि के सभी गैस जो एक दो परसेंट में आते हैं उसमें वाटर वेपर हो गार सब कुछ हो सकते हैं लेकिन आपको कुछ भी याद रखने की जरुरत नहीं आपको सिर्फ यह पिछली बार हमने बिखिन के बारे में जाना इस बार हम लोग कारबन डॉक्सएड के बारे में समझते हैं मुझे पता है कि नाम सुनके आपको बहुत ऐसा लगा होगा कि नीन बहुत टेक्निकल बहुत कुछ डिफिकल्ट ऐसी कुछ चीज है आज दूसरा यह भी मुझे प बुष्ट के बढ़ सकते कि मालुम ही ने क्या ओंता है कि दोस्तों मैं आपको इस चार्भन डॉक्सड का विशिषएन या एक्सपर्ट नहीं बनाना चांथा है इस इतना आएक्सब्स अ कि यह पूरे प्रोजर्स में सभी इतनी जांकरी ले ताकि उनको यह समझे कि हम लोग बिसनस पे कर क्या रहें और कारवन डॉक्साइड करके प्रोडट्स का आगी जाके क्या होने वाला तो तो यह जो करवन डॉक्साइड है यह हमारी हुआ में भी रहता है लेकी हुआ में कि इतना होता है तो पॉइन्ट कि वह सारी चीजी होती है जिसए वह आ आता है लिंकिन उस चीजह हों जिस्सर्श से यह कारवनड़क्साइड हानाँ है उसके दो तरीकों में हम लोग उसको डिवाइड दर सकते हैं एक वो ऑस unjust स्दोंस चलता-चलता और उसकी वज़े से हमारी हिस हवा में कर्बन अकस्टिय। उतना है और उसका एक ही सार्ष एक है इस सब्स byट यह हमारी ब्रेधिक हम चो अब सब्सक्राइब पानी में हैं पुर्थवी के उपर सबसे ज्यादा पानी है पानी से सबसे ज्यादा और पानी और वातावरन जो जगह होती वहां से शुरुआती है और बाद में लगब 28 परसंट जो कर्बन आक्षड है जो हमारे पुर्थी के उपर जो सची होती है उससे आती है लेकिन दोस्तों इसके अलाव अभी ये कार्बन डॉक्स है अप्रूत्रिम अप्राप्रूते अच्रल ऐसे सुरुप से वह आ रहे हैं कि इसको बोलता है कि मनुष्य मानु निर्मित कार्बन डॉक्स है अभी मानु जो निर्मान कर रहा है और उसके सूर्स आप जानेंगे तो नंबर वन मिर्म ये लगबग 9 परदिशत ये आता है अमरे लैंड यूज जो अलग अलग जब इन ये कल्श्टाइक कार्बन डॉक्स है करते उसके वज़चस और 4 परदिशत आता है यह involved में तो यह 0.03% वाला carbon dioxide है लेकिन दोस्तों आज जिस मकसद के लिए हम लोग ने पूरा संगटन का कार्य चालू किया है इस आंदोलन पूरी दुन्या में हम लोग फैला रहा है एक ऐसा उत्रश है जिसके लिए हम लोग सब मिलके काम कर रहे हैं और वो है हमारे धरती को हमारे इस दरती मा को इस पूरे परियावन को बचाना क्योंकि आज जिस संगट के वज़े से पूरी दुनिया खत्रे में है वो है ग्लोबल वार्मिंग को ग्लोबल वार्मिंग का संगट का सबसे बड़ा कारण है यह आज जिसके लिए हम सभी लोग इतने दिन रात मैनत कर रहे हैं पूरी दुनिया में ना जाने कितने लोग इसके इसकी लिए उत्री हुए उस संकट का नाम जो ग्लोबल वार्मिंग है उसका कारण है कारण राक्स है और इतना गहरा बनता जा रहा है दिन बाद दिन आज हम लोग यहां सैमिनार कर रहे है लेकिन क्या आपको पता है मध्य आज क्या परिस्ति है रेकॉर्ड ब्रेक कभी भी इतना नुक्सान बाद से नहीं इतनी बड़ी बाद उस मद्ध्यप्रश परदिश में कुछ दिन पहले ही अभी महाराष्ण में 15 दिन से जादा वह इतनी बबार थी अभी मद्ध्यप्रदेश में हर 48 गंडे के बाद कोई नो कोई राज आज प्रभावित हो रही है आज की परिस्ति क्या आप समझ सकते कितनी बूरी कंडिशन में आज हम लोग है इस ग्लोबल वर और बागी के सभी 24 परसेंट है तो आप सोच सकते कि कैसे यह कारबन डॉक्सिट अगर आप देखोगे तो इतना इंपॉर्मिंग में जो भी चीज आप करते हैं यानि ग्लोबल वर्मिंग को बढ़ाते हैं ग्लोबल वर्मिंग को कम करते हैं यह सभी का परीमान जो होता है कि अगर आपने ग्लोबल वर्मिंग को बढ़ाया तो भी वह उसका उसका परीमान होता है वह भी कार्बन डॉक्सिट के स्केल में होता है लेकिन अगर आप इसको कंद करते हो इसके लिए कुछ अच्छा काम करते हो तो आपको कुछ बक्षित दिया जाता है वह भी होता है क यह परिमार्य स्केल कि और जब आप इस पूरे वातावरां का यह जो ग्लोबल वातावर्ण कम करते हो तो कितना प्रोदूशन कम किया उसका जो स्केल है उसको और इसके जो बखषिस दिया जाता है उस बखषिस को बोलते हैं कार्बन क्रेटेट्ट एक टन कार्बन जिसके आप रेट कम जादा होता रहता है लेकिंद कम से कम जो मिलता है वो दस डॉलर पर क्रेडिट है हैं दोस्तों क्रेसे ची hetli sometime stot 20 ऐच सभी चीज हैंसे बर लोग कर रहे कि सभी सब जलता हैं जिसके उपर और बंक nine सब्से ज्यादा कहां से आता है अगर आप देखोगे तो जो भी इंदर्व लोग इस्तमाल कर रहे हैं जो भी खने जिंदर ने इस्तमाल कर बिजली बनाने का यह सबसे बड़ा कारण है कि जिसको से ज्यादा से ज्यादा कारण हमारे इस वातावरण में जा रहा है और दूसरा है पूरी दुनिया में 80% बिजली जिससे बनती है उसमें से मैक्सिमम कोईला जला जाता है और इसलिए इतना दुआ हो रहा है या तक हमारे देश में भारत में लबग 75% बिजली हम लोग बनाते हैं कोईला जलाने और प्राक्रुतिक जलाने आप कहीं भी हो अपने भारत देश म सबसे पहले तो इस कहीं भी इस आउस्टिक निर्मितिक एंद्र या थर्मल इलेक्रिसिटी जो सेंटर है उदर आग देखोगे तो यह ऐसे आपको चित्र दिखाई दे और पूरी दुनिया में नहीं है तो दोस्तों आप सोच रहे होगे कि कैसा कारबन डॉकसाड जो इतनी कारबन डॉकसाइड का कॉंटिटी हम लोग दिखते हैं आज हर तहसेल में हर तहसेल में हम कम से कम सो तन यानि 1,00,000 किलो से एंजी बनाने बाने हैं तो अगर 90% के हिसाब से भी आगर आप देखो गे तो 1,00,000 किलो में 90,000 किलो इतना पनाव नहीं हैं तो जब नब्बे हज तो कम से कम 40,000 से 50,000 किलो कार्बन डाक्सईड हर तैसल में हर दिन बनने हो लिए तो क्या होगा इस कार्बन डॉकसईड तो दोस्तों कि यह कार्बन डॉकसईड एक कार्बन का बहुत सबर्दस ऐसा स्तुरूद है दुनिया में कोई बी ऐसी चीज़ जिसमें कार्बन डे मैं हमेशा कहता हूं कि हर चीज से हम लोग इंदन बना सकते लेकिन सिर्श इस नहीं जिसमें सिलिकेट मिट्टी जिसमें काच और मेटल्स धातू क्यों सकतें पर कि सब कुछ बना है कार्बन से अगर इस कार्बन डॉक्साइड के हम अच्छी तरह से इसका उप्योग करें तो यह कार्बन जैसे ग्यास बनती है वैसे ही हम लोग उसको वैसे इस्तमाल कर सकते हैं और यह करबन डॉक्साइड को बहुत सरी प्रक्रिया करकर बहुत सब्सक्राइब कर सकते हैं कैसे देखते हैं कि यह जो चार्ट है ऐसा चार्ट दिखाना पढ़ना मुझे अच्छा नहीं और ना ही मैं आपको इस चार्ट में कुछ बताने वाला हूं मैं सिंपल चीज आपको करने वाला हो कि अभी हम लोग कैसे कर रहे हैं कि हम अभी पूरे इस धरी जिन्दां को रिप्लेस कर रहे हैं हमारे इस जय विंदन के साथ कर्बन नुड्रल और निगेटिव और हम लोग कहिए रहे हैं कि हम लोग पूरे दुनिया को एक ग्रीन एक तरफ लेके जाने वाले हैं वैसा ही कुछ प्रयास इस केमिकल्स के बारा में भी हो रहे हैं आज सभी जो केमिकल्स पेट्रो केमिकल्स पूर्ड ओजर से आता हैं और प्लास्टिक को सब कुछ इस वर से बिगड़ा है और उसी की वज़े से हम लोग आज देख रहे हैं कि करुणा अमारी यहाँ है और जिससे प्रक्रूति का संतुलन रखे इसको कहते हैं और इस सबसे अहम भूमिका आने वाले दिनों में अगर किसी का होगा तो वह है कि इस कार्बन डॉक्सल को हम लोग ऐसे ही सिलेंडर करके बेश सकते हैं सिलेंडर में आपने गया उसको लिक्विड बनाया डाला और कई सकते हैं सबसे आज की तारिक में कार्बन डॉक सबसे चाहरे है जो अगया हो रही है जो सेल हो रहा है वह उपता है कि को यह होगा मकज लूप तेल और ग्यास निकालते हैं आप कही सारे आईसे कोई है कि जिनका तेल बहुत कम-कम कम ऊचुका है तो अगर इस तो जो थोड़ा बचे हूँ उसको किस तरह से हम लोग उपर लेके आए तो इसके लिए उत्यों होता है इस कारबन डॉक से जहां होता है कि जहां आपको आपको तेल का खुआ होता है उसके सब्सक्राइब करते हैं और फिर आपको कोई से ज्यादा तेल मिलता है इसको कहते हैं इन्हांस ऑईल रिकवरी इसकी लिए सबसे ज्यादा आज की तारिक में कार्बन डॉक्सर का इस्तमाल हो रहे हैं और सबसे ज्यादा जैसे और सबसे जादा लागत इंवेस्टमेंट होने वाली इंडेश्ट्री भी ऑईल गास ही है तो सबसे अच्छी पैसे या रिनुम्रिश है इस इंडेश्री से इस कार्बन डॉक्सर को बेंगे हैं दूसरा आज की तारिक में सबसे ज्यादा कार्बन सब्सक्राइब करते हैं तो यह सब्सक्राइब करते हैं तो इसको बनाने में कमपल सरी और आज बहुत बड़ी मात्रा में इसको इस्तमाल करते हैं अगर इसको अच्छी तरीक से और बहुत देर तब तो उसके लिए भी कारबन डॉक्सर का बहुत अच्छे इस्तमाल करते हैं क्योंकि अगर जिस रूम में रखा है उस रूम में अगर हम लोग कारबन डॉक्सर डाले तो यह कैसे खराव होती है यह सब्सक्राइब इस जीव जन्तर से दुन्या में नें तो से च्ड़क कारबन डॉक्सर की अस्तमाल करने के बाद आपका यह जो खराब कि दोस्तों कोई भी इस फूड या कोई भी ऐसी चीज कितनी अच्छी है यह देखने के लिए भी कारबने लगती है इसका मतलब वहाँ वाइक्र ऑर्गनिजम्स बढ़ने लगते हैं और जब भी हो काम करते तब अपना ऑक्सीजन तो उसमें कितना कारबनोक्साइड हो रहा ह देखें आपकी फूड कॉलेटी कितने है वह जेक होती है उसमें इसकी दुरूत है और यह जो इंडुस्ट्री यह आइस्ट्री में भी इसका कंपल सरी उप्योग होता है करबनोक्साइल का तो दोस्तों इसके अलावा अभी नया उप्योग नया अप्लिकेशन का बढ़ र दोस्तों जैसे मैंने कहा कि पूरे यह जो ग्लोबल वार्मिंग हो रहे यह कार्बन टॉक्सेल में यह एमिशन्स में यह जो कंस्ट्रक्शन है लाइन यूज है उसका नाइन परसेंट सबसे ज्यादा कारिया में इसका इस्तेमाल होता है उससे बहुत ज्यादा ग्लोबल वार्मिंग होती है लेकिन जब अगर इस सिमेंट में अगर आप कार्बन डॉक्सेड आट परोगे तो तो सिमेंट की आपकी लागत या रिक्वार्मेंट उत्तीस प्रतिशत कम होती है और इसके अलावा आपकी जो सिमेंट की कॉंक्रेट की श्वेंट है वह भी बहुत बढ़ती है तो दोस्तों अभी यूरोप में अमेरिका में यह प्राक्टिस बहुत पॉपलर हो रही है बहुत बड़ी मातर में यहां कार्बन डॉक्सेड की उत्यलाइजिशन हो रही है और व इसको बोलते हैं कि इसके आगे यह कार्बन डॉक्सेड का बहुत बड़ा इस्तमाल सभी अगनिशमन दोलों में सभी अगनिशमन उपकर्णों में होता है तो कि जैसे मैंने कहा कि कोई भी जी जी जिवो जैसे जिन्दा रहने के लिए सास लेने के लिए ऑक्सिजन की जरू लेकिन अगर आप इसके उपर कार्बन डॉक्सेड डाले तो यह हवा का संपर बन कर देता है और आप पूरी घर से पुछती है आप कोई भी अगनिशमन उपकरण देखिए इसमें कंपल सरी कार्बन डॉक्सेड होता है यह बहुत उसकी अच्छी खुभी है कि जिसके यह कार्मательно को का इस्तमान होता है कर दो जूप सकber बना सकते और से ब्लॉक्ट जो कि नॉर्मली हम लोग कोन सा बड़ देखा है तो पानी का बड़ देखा है पानी जो जिरो डिए सिल्सेस के नीचे आया तो उसका बड़ बन जा लेकिन यह बड़ जब पिखलने लगता है तो उसके बाद और पानी तायर होता है इधर अश्य नहीं होता है पहले पहला तो यह कारबन डॉकसेट से जो बर्ब बनता है वो माइनस सब्दर माइनस अस्य डिग्री में बनता है और एक बर उसको अपने वातावरण में रखा तो उसका पानी नहीं होता तो उसकी वाब बाब हो जाती है यास बन जाती है और यह चुकि हेवी है अधिक वजंदार है हवे से यह निचे ही रहता है इसके हवा बन पर हवा में उपर नहीं चला जाता है तो आपने देखा हो को बहुत सरी इसी फिल्म इंडिस्ट्री कोई भूत की या कोई डरावनी मूवी है और वहां अगर दिखाना है कि वहां बहुत सारा दुगा है वहां फॉग है तो उसमें ड्र रखने आपरेश्र होने की वज़े से इस ड्राइज को कई सारे इंडेस्ट्री का आपन गजिए लिए और यहां भी हम लोग इसको सप्लाइय कर सकते हैं इसके अलवा सब्सक्राइब करता है कि अगर आपकी लेजर वेल्डिंग जो आपको समझेगी भी नहीं के हां वेल्डिक हुई तो इतनी अगर सब्सक्राइब करना है तो सबसे बड़ी मशिन सबसे जबर्दस मशिन जो पुद्रत ने बनाई है वह पेड़ तो इस पेड़ जैसा मैं ने का कि आज हमारे फैक्टर में जैसे वह खाना क्या है तो नेपेर गास्ति अगर वह उनका कुछ खाना होगा तो यह कार्बन डॉक्स करके कैसे हम लोग जादा से जादा अच्छी फार्मिंग जादा से जादा अच्छी अगरी कल्चर कर सके इसका नाम है कार्बन फार्ट तो इसमें इस कार्बन डॉक्स क्टिण के यह इस लिए इस्तमाल होता है कि कैसे हम लोग जादा से जादा उत पाता है हमारा नेपेरक्रास तो ही नेपेरक्रास अगर एक हेटर में पास्सों छे सों शाथ सो टन सका कितना सारा कर्बन डॉकुषड हो वह गवाता वरं से लेता है और उसका अनाज में अब लिए इसे फार्मिंग के लिए उस्तमाल कर सकते हैं कि जो नेपर कास से भी ज्यादा बायमास दे सकते हैं जो दुनिया का सबसे एफिशन प्लांट और उस वनस्पति का नाम है अलगे जए वाला तो सकता है कि आने वाले दिनों में यह अल्गे फार्मिंग के लिए भी ह आज भी जहां अलगे फार्मिंग होती है वहां अंपल सरी कर्पन डॉक्सेड की जरूत होती है दूसरी बात यह जो अलगे सिर्फ बायमास नहीं देता कई सारी नुट्रासिटिकल कई सारे प्रूटीन्स या मिन्राल्स ऐसे बहुत सारी चीज़ों का यह सोर्स है तो यह हम हमारे तस्रेDIL में आगे आने वाले दिनों में यह करने वाले हैं लेकिन दोस्तों में इसके अलबा यह जो कार्वन डॉकसेड है इसका बहुत इंपोर्टें यूज्ज़ को यह सोच नहीं सकते जिस प्रिफो केमिकल के बारे में हमयशा बात करते है और हम लोग उत्य है कि प्रोडुक्स को रिप्लेस करना ऐसे प्रोडुक्स के साथ जो धर्ति का खाल रखे इस परियारों का खाल रखे हैं यह इस काम में बहुत हैं बहुत हैं पॉलीमर क्या है इसको पॉलीमर बहुत सारे एक सिंगल सिंगल मॉलीकुल से बनता है इसलिए उसको बोलते हैं लेकिन सिंपल अगर आपको समझें कि भाशा मैं में बोलू तो सभी रबर्ट सभी प्लास्टिक सभी पीवीसी पाइप सभी आपके घर के फरनीचर सभी स्कूटर और जो कुछ प होता है जो पलास्टिक इस्तमाल होता है जो कुछ हाट चीज ही इस्तमाल होती है कि और उसको मिल के सब्ने उस यह가는 कॉछन नहीं होगा उसका कई नहीं होता है लेकिन अग जहां यह तयार होता है तो कितना बड़ी है पूरे प्लास्टी के पूरा जो आस जो हम लोग देख रहे हैं पूरा हम लोग इसको या इस तरह के से कर सकते कि जो सस्टेनेबल बन जाए जिसको आराब से हम लोग सब्सक्राइब बनाने में बहुत अहम रूमिका हो सकते हैं लेकिन इसके आगे जाके ऐसी चीज जो कर सकता है वो यह है कि यह जो हम लोग भी आज पेट्रोगेमिकल्स बना रहे हैं इसका सभी रॉमिकल कहा से आता है क्रूड ओल से आता है पूरी तरह से अठाके क्रूड ओल के जगह पे हम लोग किसान जो तैयार कर सकते हैं जो क्हेतों से आ सकता है ऐसी चीज़ों को लेके और कार्ब्सक्राइब को लेके हम पेट्रोगेमिकल्स बना सकते हैं दोस्तों ये बायो प्लास्टिक, बायो रबर, बायो पैकेजिंग, बायो केमिकल्स, बायो फर्मिचर ये सब कुछ हो सकता है, जो 100% डाइजिस्टेबल होगा, 100% बायो डिरेडेबल होगा और इसके वज़े से कोई भी परियारों के हानी नहीं हो, तो सोचिए, जो सपना हम देख रहा है कि 100% इस पेट्रोगेमिकल्स को करने का वह वह कंपूरी अल्टरनेट प्रॉडट्स को हम लोग पूरी तरसे रिप्लेस करने का जो पोटेंशाल है, क्ला सबसे इंपूर्टन चीज, यानि कारबन डॉक्सिलेड से मिथेनोल तयार होता है, आप बोलेंगे, तो दोस्तों यह जो इंड़स्ट्री आप देख रहे हैं यह आपको रिफैनरी लगेगा रिफैनरी नहीं है कि मिध्यनौर टैयर करने की फैक्ट्री एक नहीं है इसे कई सारी फैक्री पुरी दुनिया यह मिध्यनौर अधिनौर यह अलकॉछ इतने सारे जगह में उसके आप्ट्रीकेशन से क्या आप सोच नहीं सकते हैं यह जो इन्दा ने उसको ब्लेंडेड हम लोग फ्लेट कर सकते हैं जहाज में उप्यों कर सकते हैं फट्रिलाइजर प्लास्टिक्स फार्मसिटिकल अधिन प्लास्टिक्स जगह बें मिध्यनौर का इस्तमाल होता है। यह जो चितर आप देख रहे हैं इस चितर में जो कोई सब कुछ आप देख रहे हैं और सब कुछ मिध्यों से तायार हो सकते हैं। यह जो अधिन तो यह जो आप देख रहे हैं यह जो भी आज चिज आप इस चितर में देख रहे हैं वह सभी हम मिध्यनौर कर सकते हैं। यह जो पूरी दुनिया में अभी आप यह कारबन डॉकसाइट पहले तो यह जो आप दूसरे सोरसे से करते हैं। लेकिन आज इस कारबन डॉकसाइट से मिध्यनौर बनता है यह जो लोगों के समझ में है। तब आल ओवर दवर्ड एक तरफ से तो इसकी ग्लोगल आप भी कम होगी और दूसरा इससे हम लोग कुछ बहुत सारे उप्युक्त ऐसे प्रोड़क्स भी बना सकते हैं। इसकी उपर बहुत सारे कंपनी काम कर रही है और उन्होंने कारबन डॉकसेट का सोर्स करके जो फ्लू गैस होता है। जो भी हम लोगों को ने देखा और ऑशनी केंद्रों में वह जो निकलता है दुआ उस दुआ को पूरी वह अपनी फैक्टरी में लेके आते हैं। और उस धुआ को पूरी तरह से साफ करके वह उससे कारबन डॉकसेट निकलते हैं और उस कारबन डॉकसेट से फिर नितला नहीं बड़ी बड़ी फैक्टरी आप देखर यह फैक्टरी भी कारबन अच्छे फैक्टरी वह बनने जा रही हैं। कि लेंटी लार्सन टुब्रो उसने उन्होंने एंटीपिसी नैशनल थर्मार और कॉर्परेशन जो उष्णिक उर्जा के द्रव के उनकी जो फैक्ट्रिया है उनके साथ मिलके उनका सब कारबन डॉकसेट लेके वह मिधनल बढ़ा है तो यह पूरी दुनिया में अभी प्रक्रिया है जिसको बोलते फिशर ट्रॉप सिंतेसिस या प्रक्रिया प्रक्रिया में डालेंगे तो हम लोग यह सभी बना सकते हैं लिक्विड फ्यूल जो भी आप दिखते हैं मार्केट है यह जेट फ्यूल बनाना है हमें आगे जाने वाले दिनों में कुछ-कुछ ऐसे अप्लिकेशन है कि जहां लिक्विड फ्यूल ही काम करेगा तो वहाई और हम ने में लिक्री फ्यूल फ्यूल हुचक को वहाई वी मान जेटी ऑडिते आटी इसको बहते लिक्विड फ्यूल इससे दैर वो 성कते लूट यह आज पेट्रो केमिकल से इससे बना सकते हैं इस सुपर क्रिटिकल कर्बन तो इस सुपर क्रिटिकल कर प्रेशर बढाएं इस और प्रेशर बढ़ा ऐसको टेमिशा है तो वह घूकुट होकि लेकित के आगे जाकर एक स्थेज होती है जहां कारबनिक नॉक्साइड में चैज में प्रकशल को लिंध हे उसको नुद टेंट पर और यह जो special उसकी अवस्ता है उससे बहुत काम होते हैं सबसे पहले तो हमारे अगर कोई organic compound से एक ऐसे बहुत mixture में उसको निकाल सकते हैं उसको सब्सक्राइब करके काम करते हैं दूसरे जो मैंने कहा कि प्रक्रिया है जिसे हम इतने सारे प्रोडक्स बनाने हैं उस फैक्टर में भी इस सुपर क्रिटिकल कार्बन ऑक्सेट का व्योग होता है आज यह जो देखते हैं आप फायर वूड आमें आपकी जो लगडियों जलती आपको बनाना है तो उसमें भी सुपर क्रिटिकल कार्बन ऑक्सेट लगता है तो दोस्तों कार्बन ऑक्सेट आने वाले दिनों में इतना सुपर प्रोड़क्ट होने वाला है कि आप अंदाज नहीं कर सकते हैं यह जो पूरी इंडेस्ट्री जिसकी बात हम लोग कर रहा है पूरी पेट्रोकिमीकल इंडेस्ट्री इस में रिपन की इंडेस्ट्री इस सबी की साथ क्रिप्ली करेंगे और इस प्रप्रति का कि इसको बारे में आपको बताना चाहता हूँ कि आपने देखा हुआ कि कई सारे जगह पे हैं अब यहां भी नूज में देखा हुआगा कई सारे देशों में कई सारी कंपनिया है जो है जो है करें दो क्या है कि यह बताने के लिए अलग सेशन ही लेना पड़ेगा तो चलिए यह समझने के लिए पहले यह समझते हैं नुकलियर बॉम आपको पता है जो बंध हुआ वा हिसे ये अमेरिकाने जपान के डाले दो ले और इस तरह की इस तरह से विनाश हुआ कि इतना महा प्रलेकारी बॉम है कि उसको देख पूरी दुन्या ने जुद बन कर रहे हैं इतना महा भयंकर महा सहारक महा विनाशकारी है यह बॉम जिसको पहते हैं नुकलियर बॉम और इसके आगे आया है हडोजन बॉम अब यह जो बॉम यह सुनके आप यह सब्सक्राइब करते हैं जो नुकलियर बॉम को ही अम लोग इस्तमाल कर उससे चाहिए जितनी उर्जा तयार कर सकते हैं और हाँ वह भी ऐसे उसके बाद कई सारे देश इसके उपर लगे ताम के उपर लगे और उन्होंने इसके उपर ब बिजली बन बनाती है ऐसे प्रोजर्ट भी आपने देश में चालो बहुत है और लेकिन लोगों को यह भी पता चला ने पहल भी आ गहीं कि जिस बेनेफिट के लिए लिए आप बात कर रहे हैं और जिस बेनेफिट के-लिए हम लिए प्रोजर्स लगाना चाहते हैं सोचिए उसके खत्रे के बारे एक परसंट भी यहां का कुछ खत्रा हुआ तो सुचे क्या हो सकता है तो बाद में पूरी दुनिया में पहले हो गई ऐसे नियम ऐसे काईदे कानूर हो गए कि कोई भी नुकलियर के बेस्पे एनर्जी एनर्जी के प्लांट नहीं बनाएगा और अभी जो आपके जो प्लांट है उसको भी आप दिरे-दिरे करके बंद करने वाले हों यह है नुकलियर दुनिया को एक मिनिट में बरवाद कर सकती है कि दोस्तों है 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 जो फ्यूल है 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 बहुत उर्जा है है यह जो गाड़िया बैड़रिय का नाम है इस फिर में वह फ्यूल से यह अब इसको करने के बाद आप देखो कि तो इसके कोई धुआ नहीं आता तो इसी व कोई दूए इस पानी तो नहीं तो नहीं जो रखता है तो तो फोड़ा सा पाली गाल कर लेकिन यह पाली तो अबको लगता है कि नहीं इस पर खुछ भी प्रदूर्शन नहीं सब सब पूरा इको फ्रेंडली है लेकिन दोस्तों यह फाइड्रोजन बनाने वाला प्लांट है इस पूरे संसार में ऐसे वह ऐसा बुल द्रव्य है वह कभी बैसा अक्यला नहीं दिखेगा उसको अक्यला बनाने के लिए उसका अलग उसका प्रोड़ुक्शन करने के लिए इतनी उर्जा लगती है इतना कार्बोड़ुक्सट के इमिचन होता है कि जितना आपने वहाँ उ उससे ज्यादा आपको यहां लगता है तो जो आप बोल रहें कि उसके प्रोड़ुशन नहीं होगा यह बात कोई इसे कुछ नहीं होता है लेकिन हैड्रोजन को जिस तरह से स्टोर करना और उसको ट्रांस्पोर्ट करना पहले तो बनाना इतना पैसा लगता इतना खर्चा ह कि प्रलायगा सबनाई। यह फट बोल्चनर्ण वेडिकंट क मताने तो डब्रोडी कारी होका देग्जरस है तो दोस्तों ऐसे बहुत सारी किस्चे हो गया है बहुत सारे चीज़ चीज़े हो गई है हम उसको नहीं के बारे में है इक सत्रंप्रांस सकतें यह इसम göz बात हो सकते हैं लेकिन एक बात हो मैं यहां बताना चाहूँ देखो अभी 400 क्रोडों साल पहले मनुष्य सजी इस दर्ती पे आ रहे हैं 400 क्रोड साल 400 क्रोड साल और हम ने हम लोग से देड़ से देड़ से 200 साल से हम लोग ने इस घनी जिन्दन का उप्योग करना चालोगी मन्तियों में क्या ओभ्ला रहे हैं हम लोग सब देख रहा है कि हम और ठीन कहीं हो रहे हैं पूरी दून्या में हो रहा हैं चायना में हो रहा है sees चायन जो कि हम परुत जान जोडरा है लेकिन अगर आप सुचें कि हम आइसे चालों रखा तो सिर्फ पचा साल आगे क्या हो सकता लेकिन अगर हमें आगे के पचास ने अगए के 5-6,000,500,000 साल अगर जिन्दा गरारंग से रहना है तो हमें प्रकुति की की नियमों पर अधार की काम करना पूँए वह सस्टेनेब्ली लेढ़ी लिए तो हमेशन प्रकुर कि हमें दिखाती है, हम बताती है कि इतने सालों से करोडों सालों से मां कैसी हुर्जा वाके स्पूछी हमारी धर्दिमा ये प्रकृति प्रदान कर सकती इतना है और वही तरीका है वही हजारों लाकों सारों से अगरिकल्ट जरी चलती आ रहे हैं और आने वाले दिनों में वही वो पूरी दुनिया को सस्टेनिबलिकरी का रास्ता दिखती है और यह हमारा घुश नसीब है कि माने इस प्रकृति ने हमें इतना कुछ दिया भारत में जितनी आगरिकल्ट जरू सकती वहाद पूरी दुनिया में कहीं नहीं हो सकती है तो आने वाले दिनों में हमें इतना बड़ा काम पूरी दुनिया के लिए कर सकते है इसलिए हमें पूरा इस आगरिकल्ट जरू करना है औ तो सब कुछ करते हैं जो जरूरत है फिर से हमारे देश को सुझलाम सुफलाम करें धन्यवाद